Hello everyone, welcome to your own YouTube channel The Math Machine Show Friends, I hope कि आप लोग अच्छे होंगे आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Second Provisional List में कितने बच्चों का नाम आ सकता है जैसा कि आप लोग को पता होगा B8 का Second Provisional List जो है वो आ चुका है Biological Sciences का और Physical Sciences का ठीक है लेकिन अभी जो है Mathematics, Social Studies और उर्दू का Second List नहीं आया है तो यह Second List आना है आपको कल इससे पहले मैं आपको Expected जो है Number of Students कितने बच्चों का नाम आएगा Second Provisional List में यह मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ तो चलिए शुरू करते हैं B.A. Mathematics में Total 116 बच्चों का नाम आया था First List में और B.A. Mathematics में Total सीटे है 163 तो इसमें Total 116 बच्चों का नाम आया था Second List में जो है B.A. Mathematics के Second List में 41 से लेके 47 बच्चों का नाम आ सकता है यहनि 41 से 47 बच्चों का नाम आ सकता है B.A. Mathematics के Second Provisional List में अब बात कर लेते हैं B.A. Social Studies की तो इसमें Total 210 बच्चों का नाम आया था First Provisional List में और इसमें Total सीटे हैं 245 210 बच्चों का नाम आ चुका है अब Second List में जो है B.A. Social Studies के 70 से 85 बच्चों का नाम आ सकता है यह 70 से लेके 85 बच्चों का नाम आ सकता है यह depend करता है कितने बच्चों ने admission नहीं करवाया या कितने बच्चों का admission counseling के दोरान reject कर दिया गया उनके जो documents थे उसको accept नहीं किया गया यानि उनके documents में कमी रही होगी इस वज़े से उनका admission नहीं किया गया तो Total 70 से 85 बच्चों का नाम आ सकता है बीएड social studies में अब बीएड उर्दू की बात कर लेते हैं बीएड उर्दू में total 82 seats हैं first list में 79 बच्चों का नाम आ चुका है अब इस list में यानि second provisional list में जोगी कल आने वाली है उसमें 12 से 24 इतने बच्चों का नाम आ सकता है यानि second provisional list में 12 से 24 बच्चों तक का selection हो सकता है यह भी इस पे depend करता है कि पिछले list में कितने बच्चों का selection नहीं हुआ उनके कागजात की कमी के वज़े से या फिर other reasons जैसे कि कुछ बच्चे documents upload नहीं किये या फिर कुछ बच्चे जो की admission लिये ही नहीं तो यह सारा depend करता है इस पे और total 12 से 24 बच्चों का नाम आ सकता है बीएड उर्दो में फ्रेंड्स आई होब कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें थैंक्स वर वाचिंग